देखिए, शादी की शुरुआत मतलब लगन जो है वह शुरू हो गया है तेरह तारीख के बाद से ही, क्योंकि मेष संक्रांति के बाद विवाह के मुहूर्त जो हैं वह शुरू हो गए हैं। आपको बता दें कि अप्रैल में नौ मुहूर्त हैं। जो पहला है आपको बता दें अट्ठारह तारीख को, उन्नीस तारीख को, बीस तारीख को, इक्कीस तारीख को, बाईस तारीख को, तेईस तारीख को, चौबीस तारीख को, पच्चीस तारीख एवं छब्बीस तारीख को। आगे की बात करें, इसके बाद जो है शुक्र अस्त हो जाएंगे। शुक्र और बृहस्पति के अस्त हो जाने के बाद वैवाहिक जो कार्यक्रम है उस पर जो है लगाम लग जाएगा, मतलब रुक जाएगा। फिर जुलाई से विवाह का जो है कार्यक्रम शुरू होगा। जुलाई में कुल मिलाकर नौ मुहूर्त हैं। आपको बता दें कि पहला जो है वह दस तारीख को है, ग्यारह तारीख को है, बारह तारीख को है, तेरह तारीख को है, चौदह तारीख को है और पंद्रह तारीख को है। इसके बाद चातुर्मास की शुरुआत हो जाएगी, मतलब चार महीने जो है वह शादी विवाह नहीं होगा। नवंबर में फिर विवाह के मुहूर्त शुरू होंगे। उस समय आपको बता दें कि सत्रह तारीख को, अट्ठारह तारीख को, बाईस तारीख को, तेईस तारीख को, चौबीस तारीख को, पच्चीस तारीख को, छब्बीस तारीख को विवाह के मुहूर्त मिल रहे हैं। दिसंबर में भी दो तारीख को, तीन तारीख को, चार तारीख को, पाँच तारीख को, दस तारीख को, ग्यारह तारीख को, तेरह तारीख को, चौदह तारीख को और पंद्रह तारीख को। ये 2024 में इतने ही कम लगन है। लेकिन इसके बाद 2025 में लगन की शुरुआत मतलब पंद्रह जनवरी के बाद से शुरू हो जाएगी। जो 2025 में पहला जो लगन का दिन होगा वह 16 जनवरी 2025 को है। आपको बता दें 17 जनवरी को है, 18 जनवरी को है, 19 को है, 20 को है, 21 को है, 22 को है, 23 को है, 24 को है और 25 को है। फिर फरवरी में मुहूर्त मिल रहा है एक को, दो को, तीन को, छः को, सात को, आठ को, बारह को, तेरह को, चौदह को, पंद्रह को, सोलह को, सत्रह, अठारह, उन्नीस, बीस, इक्कीस, बाईस, तेईस, चौबीस और पच्चीस में। उसके बाद मार्च में भी अगले साल मुहूर्त मिल रहा है। मार्च में कौन से मुहूर्त में है? जो ग्यारह तारीख को है, आपको एक तारीख को है, दो तारीख को है, तीन तारीख को है, पाँच तारीख को है, छः तारीख को है, सात तारीख को है, तेरह तारीख को है और चौदह तारीख को है। तो ये वैवाहिक जो है यह दिन है। इस समय सभी को सुविधा होगी। जो लोग विवाह से संबंधित दिन खोज रहे हैं, सर्च कर रहे हैं, जिनको तिलक करना है, जिनको विवाह करना है, उनके लिए यह वीडियो बहुत ही कारगर होगा। क्योंकि विवाह जो है वह नक्षत्र मुहूर्त हमारे पंचांगों में जो निर्धारित किए गए हैं उसी के अनुसार किया जाता है।
पटना से local18 के लिए सच्चिदानंद की ये रिपोर्ट।